बच्चों, आज हम स्पर्श पाठ्य पुस्तक से ली गई एक कविता नामक मनुष्यता का भावार्थ समझेंगे। इस कविता के कवि का नाम मैथिली शरण गुप्त जी। राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त का जन्म 3 अगस्त 1886 को झांसी के पास चिरगांव नामक एक छोटा सा स्थान में हुआ था। कवि ने इस कविता में मनुष्य होने की सीख दी है या समझ दी है और मनुष्य मात्र के लिए स्वीकार्य मनुष्यता की परिभाषा वर्णित की है। विचार लो कि मर्त्य हो न मृत्यु से डरो कभी, मरो परंतु यो मरो कि याद जो करे सभी। हुई न यो सुमृत्यु तो वृथा मरे वृथा जिए, मरा नहीं वही कि जो जिया ना आपके लिए। वही पशु प्रवृत्ति है कि आप आप ही चरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। कवि कहते हैं कि हे मानव, तुम तुम्हारे मन में यह तय जानो कि तुम्हें मरना ही है, इसलिए मृत्यु से डरना छोड़ दो। तुम ऐसी मौत मरो कि जिसे सब लोग याद करें। कोई ऐसा महान और गौरवशाली काम करते करते मरो कि तुम्हारी मौत सुमृत्यु कहलाए। ऐसी मौत के बिना यो ही मरना व्यर्थ है। बिना कोई विशेष कार्य किए जीना भी व्यर्थ जीना है। जो मनुष्य स्वयं अपने लिए ही नहीं जीता बल्कि समाज के लिए जीता है, वह कभी नहीं मरा करता। ऐसा मनुष्य अमर हो जाता है। स्वयं अपने लिए खाना कमाना और जीना तो पशु का स्वभाव होता है। सच्चा मनुष्य वह है जो संपूर्ण मनुष्यता के लिए जीता और मरता है। उसी उदार की कथा सरस्वती बखानती, उसी उदार से धरा कृतार्थ भाव मानती। उसी उदार की सदा सजीव कीर्ति कूजती, तथा उसी उदार को समस्त सृष्टि पूजती। अखंड आत्म भाव को असीम विश्व में भरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। इस पंक्ति में गुप्त जी कहते हैं, सरस्वती भी उसी उदार मनुष्य का गुणगान करती है जो इस अनंत संसार के साथ अखंड आत्मीयता रखता है या परोपकार करता है। यह धरती भी उसी उदार मनुष्य को जानकर स्वयं को धन्य मानती है जो सारे संसार में अपनत्व का प्रसार करता है। उसी उदार मनुष्य का सुयश सदा सदा के लिए गूंजता रहता है और उसी उदार मनुष्य को सारी धरती के लोग पूजते हैं जो सारी सृष्टि के साथ अपनत्व अनुभव करता है। सच्चा मनुष्य वही कहलाता है जो सब मनुष्यों के लिए जीता मरता है। क्षुधार्त रंतिदेव ने दिया करस्त थाल भी, तथा दधीचि ने दिया परार्थ अस्थि जाल भी। उशीनर क्षितीश ने स्वमांस दान भी किया, सहर्ष वीर कर्ण ने शरीर चर्म भी दिया। अनित्य देह के लिए अनादि जीव क्या डरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। कवि कहते हैं, राजा रंतिदेव ने भूख से व्याकुल होते हुए भी अपना भोजन का थाल घर पर आए एक भिक्षु को सौंप दिया था। दधीचि ऋषि ने जन कल्याण हेतु अपनी हड्डियां दान में दे दी। उशीनर राजा शिवी ने कबूतर की प्राण रक्षा के लिए अपने शरीर का मांस दे दिया। वीर कर्ण ने किसी ब्राह्मण के मांगने पर अपने शरीर का कवच तक उतार कर दे दिया। भला इस नश्वर शरीर के लिए यह अमर जीव क्यों डरे? अर्थात जब आत्मा अमर है तो फिर इस नश्वर शरीर, हमारा शरीर नश्वर है, इस नश्वर शरीर के नष्ट होने से क्या भय? सच्चा मनुष्य तो वही है जो संपूर्ण मनुष्य जाति के लिए जीता और मरता है। सहानुभूति चाहिए, महाविभूति है यही, वशीकृता सदैव है बनी हुई स्वयं ही। विरुद्धवाद बुद्ध का दया प्रवाह में बहा, विनीत लोक वर्ग क्या ना सामने झुका रहा। आहा, वही उदार है परोपकार जो करे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। कवि कहते हैं कि मनुष्य के मन में सहानुभूति की भावना होनी चाहिए। दूसरों के दुख को देखकर मन में करुणा जागनी चाहिए। यह सहानुभूति मनुष्य की सबसे बड़ी पूंजी है। इस गुण के कारण सारी धरती मनुष्य के वश में हो जाती है। बुद्ध ने अपने कार्य से दया का जो प्रवाह बहाया, उसके कारण उनका सारा विरोध समाप्त हो गया।
इसलिए उन्होंने अपने समय की सारी परंपराओं का जबरदस्त विरोध किया था, किंतु उनकी करुणा को देखते हुए समाज के सभी वर्गों के लोग उनके सामने झुक गए, विनीत बन गए। सच यही है कि जो मनुष्य दूसरों का भला करता है वही सच्चा उदार मनुष्य है। सच्चा मनुष्य वही है जो मनुष्यता के काम आता है। रहो न भूल के कभी मदांध तुच्छ वित्त में, सनाथ जान आपको करो न गर्व चित्त में। अनाथ कौन है यहाँ त्रिलोकनाथ साथ है, दयालु दीन बंधु के बड़े विशाल हाथ है। अतीव भाग्यहीन है अधीर भाव जो करे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। कवि मानव को संबोधित करके कहते हैं, धन की प्राप्ति, वित्त यानी धन, धन की प्राप्ति कोई बहुत ही उपलब्धि नहीं है, यह तुच्छ उपलब्धि है। इस पर कभी भूल कर भी घमंड यानी अहंकार मत करना। धन के बल पर या सांसारिक दृष्टि से स्वयं को सुरक्षित अनुभव करके अपने मन में अभिमान ना करना। अभिमान यानी अहंकार या गर्व मत करना। यह ना सोचना, इस तरह मत सोचिए कि तुम तो सनाथ हो, धन या परिवार जन तुम्हारे नाथ है जो तुम्हारी रक्षा कर लेंगे। सोच कर देखो, इस संसार में कोई अनाथ नहीं है। सबके ही सिर पर भगवान त्रिलोकीनाथ का साया है या सहारा है। वह ईश्वर दीनों का या गरीबों का सहारा है। वह बहुत ही दयालु है। उसकी शक्ति, भगवान की शक्ति बहुत ही अधिक है। वह सबको सुरक्षा और सहारा भी देता है। अतः जो भी मनुष्य अपने मन में अधीरता रखता है वह बहुत अभागा है। सच्चा मनुष्य तो वही है जो दूसरे मनुष्यों के काम आता है या वह परोपकार करता है, उनके लिए जीता और मरता है। अनंत अंतरिक्ष में अनंत देव है खड़े, समक्ष ही स्वबाहु जो बड़ा रहे बड़े बड़े। परस्परावलंब से उठो तथा बढ़ो सभी, अभी अमर्त्य अंक में अपंक हो चढ़ो सभी। रहो न योगी एक से ना काम और का सरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। कवि कहता है कि ऊपर अनंत आकाश की तरफ एक बार देखो, वहाँ कितने ही देवता खड़े हैं, वे तुम्हारे सामने अपने विशाल बाहु उठाकर तुम्हारा स्वागत कर रहे हैं। वे तुम्हें स्वर्ग में बुला रहे हैं। अतः तुम सभी एक दूसरे को सहारा या सहयोग देकर ऊपर उठो और आकाश की ओर बढ़ो। तुम इस तरह निर्मल जीवन जियो कि तुम्हें देवलोक में स्थान मिले। तुम इस तरह मत जियो कि एक दूसरे के किसी काम ना आ सको। तुम्हारे होने से किसी का कोई काम ना बने। सच्चा मनुष्य वही है कि जो अन्य मनुष्यों के काम आए। मनुष्य मात्र बंधु है, यही बड़ा विवेक है। पुराण पुरुष स्वयंभू पिता प्रसिद्ध एक है। फलानुसार कर्म के अवश्य बाह्य भेद है, परंतु अंतरैक्य में प्रमाणभूत वेद है। अनर्थ है कि बंधु ही ना बंधु की व्यथा हरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। कवि कहता है कि मनुष्य के लिए सबसे बड़ा विवेक यही है कि वह संसार के सभी मनुष्यों को अपना बंधु समझना है। कारण यह है कि सभी मनुष्य सचमुच आपस में बंधु ही है। पुराणों के अनुसार भी सभी मनुष्यों का एक ही पिता है, वही स्वयंभू है, वही एकमात्र पुरुष है जिससे अनेक मानवों का जन्म हुआ। यह ठीक है कि विविध कामों या कर्मों के फलानुसार सब आपस में भिन्न है, हम एक दूसरे से अलग ही है। अर्थात जिससे जैसे कर्म किए उसे वैसा ही जन्म मिला है, परंतु आंतरिक दृष्टि से सभी एक है और समान भी है। स्वयं वेद इस आंतरिक एकता के साक्षी है। अतः संसार के संसार में यह सबसे बड़ा पाप है कि कोई व्यक्ति अपने बंधु का कष्ट ना हरे। सच्चा मनुष्य वही है कि जो अन्य मनुष्यों के लिए जिए या मरे। चलो अभीष्ट मार्ग में सहर्ष खेलते हुए, विपत्ति विघ्न जो पड़े उन्हें ढकेलते हुए, घटे ना हेल मेल हाँ बढ़े ना भिन्नता कभी, अतर्क एक पंथ के सतर्क पंथ हो सभी, तभी समर्थ भाव है कि तारता हुआ तरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। इस पंक्ति में कवि कहता है कि तुम जीवन में जिस भी मार्ग पर चलना चाहते हो, हंसी खुशी से चलते चलो। रास्ते में जो भी संकट आए, बाधाएं आए, उन्हें तुम ढकेलते हुए आगे बढ़ते जाओ। परंतु यह ध्यान रखो कि तुम्हारा आपसी मेलजोल ना घटे या मित्रता और एकता का भाव कम ना होना चाहिए। आपस की भिन्नता में वृद्धि ना होना चाहिए। मनुष्य मनुष्य में वर्ग, जाति, रंग, रूप, प्रांत, देश आदि के अंतर ना बढ़े। सभी मत, पंथ और संप्रदाय सतर्क होकर उस तर्कातीत एकता को बढ़ाने में सहयोग दे। मनुष्य के लिए सबसे बड़ी सामर्थ्य यही है कि वह औरों का भी उद्धार करे तथा स्वयं भी तरे। वह जन कल्याण करते करते तरे। सच्चा मनुष्य वही है जो औरों के लिए काम आए। यही मनुष्यता पद्य का सारांश है। बच्चों, इस मनुष्यता कविता में कवि ने हमारे जीवन में उदारता, त्याग और करुणा के गुण को अपनाने का संकेत दिया है। इन गुणों को अपने जीवन में भी अपनाने की कोशिश करो। हम फिर मिलेंगे अगले कक्षा में।